वेलकम तो अतुल क्लासेश आयम अतुल सुरवास्तो एजुकेटर मेंटर एंड कैजिर कोच इस चैनल इस बेसिकली क्रिएटेड पर आल इस्टुटेंट्स वो वांस तो विड़ अप जैर कैरियर इंडिफरेंट फिल्ड तो सब्सक्राइब माइ चैनल पर एजुकेटर गाइडेंस एजुकेटर वीडियो दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल पर अब देखें मैं अपने चैनल पर कंप्लीट फ्री कोर्से लॉं ग्रामर में इंपोर्टेंट एसे अप्लोड कर दिये हैं और लेटर से अप्लोड कर दिये हैं अभी ग्रामर का कंप्लीट कोर्स मैंने स्टार्ट किया है जिसमें नाउन, प्रणाउन, वर्ब, एड्जेक्टिव, एडवर्ब, प्रेपोजिशन, कंजेक्शन, इंटर्जेक है grammar का course जैसे ही complete होगा उसके बाद मैं economics का video लाओंगा economics और economy वो भी chapter wise one by one step by step सब कुछ एकदम सुरूते हैं तो economics के बाद economics उन लोगों के लिए जो 11th या 12th में economics किसे हैं भी ये कर रहे हैं या फिर CA वाले बच्चे especially CA students उनके लिए economics है प्रस government job के बच्चे जो economics सीखना चाहते हैं वो हमारे चैनल के साथ जुड़ जाएं हैं डिटेंड नोट्स या टाइप नोट्स आपको प्रवाइड होते रहेंगे और उसके वीडियो लेक्चर आपको फ्री आपको चैप्टर वाई चैप्टर मिलते चैप्टर हर सब्जेक्ट पर इस्टेप मैं वीडियो बनाओँ गांगा और अपलोड करूंगा तो मेरे चैनल के साथ जुड़कर आप सब्जेक्ट को बीना किसी fees दिए सीख सकते हैं दोस्तों तो अभी जो दूसरा course में launch करने जा रहा हूँ हो है business statistics ये course 11th to 12th commerce 9th 10th में science side वाले students 11th 12th commerce वाले students और साथी साथ CA students जो foundation में हैं प्लस आप अगर graduation में हैं वहाँ पर भी business statistics जिस भी class में आ रही है तो आप सभी लोगों के लिए ये course शुरू हो रहा है तो business statistics अगर आपको भी समझ में नहीं आती आपको भी कठिन लगती है अगर आप विकॉम में हैं और फर्स्ट एर इंटर में हैं CA foundation का course कर रहे हैं business statistics का revision आप इससे करिए आप इससे notes के द्वारा तो चैनल को subscribe कर लिजे और दोस्तों तक share कर दीजे ताकि सभी को इस चैनल के बारे में पता चल सके और सभी बच्चे इसका free benefit उठा सकें आप support करोगे हमें तो हम आपके लिए बहुत सारी research करके बहुत सारी knowledge की चीज़े लाते करेंगे आए दोस्तों start करते हैं आज से यह नया course जिसका नाम है business statistics तो बिल्कुल basic से बात करेंगे बिल्कुल starting से देखिए सबसे पहले जैसा कि आप लोग एक word जानते हैं commerce side में एक बहुत बड़ी degree है जिसको कहते हैं CA chartered accountant तो उसी का मैंने यहाँ पे meaning लिखा है कि chartered accountant अगर एक line में define करना हो कि हुई chartered accountant तो आप बताएंगे a total business solution provider क्योंकि वो business का complete solution उसके पास होता है इसलिए ऐसे professional को chartered accountant कहा जाता है आईए अगला point बात करते हैं business देखिए statistics की बात हुई है तो business को समझना भी बहुत ज़री है तो पहले business की बात करते हैं business किसे कहते हैं कोई भी पूछे तो आप बताएंगे any continuous activities any continuous activities with respect to earn profit called business अगर कोई लगातार कोई काम आप कर रहे हैं डेली कर रहे हैं किस उद्देश से with respect to earn profit profit कमाने के उद्देश से तो that process that activity is called business ऐसे काम को business कहते हैं जैसे कोई company firm H.U.F. proprietorship firm partnership firm यह सभी business ही हैं क्योंकि यह continuous work करते हैं और profit कमाने के उद्देश से खोली जाती हैं इसलिए यह business है यह सब business के types हैं अब हम लोग बात करेंगे statistics की statistics देखी क्या है according to बाउले बाउले एक statistician है मतलब mathematician आप कह सकते हूँ बाउले के according statistics is the science of mean statistics माध्यों का विज्ञान है मतलब की average का विज्ञान है statistics is the science of average भी कह सकते हैं या science of mean भी कह सकते हैं अब थोड़ी सी जो पेपर में important question बनता है इससे आप से जानकारी लेना चाहता है question अगर theory का question आता है विकॉम वाले बच्चों के लिए तो यह आता है कि statistics से आप क्या समस्ते what do you mean by statistics tell me something about statistics तो आप कुछ भी question आए history से related कोई question आता है states का तो आप उसका answer कैसे लेखेंगे देखिए सांकेकी का उद्धिका में उग विकास है history of statistics देखिए सांकेकी शब्द का प्रियोग सरुप्रतम जर्मनी के प्रसिद्ध विद्वान God Fried Akinwall याद रखिएगा नाम God Fried Akinwall ने सन 1749 इस वी में किया था इन्हें सांकेकी का पिता यानि father of statistics कहा जाता है इसी के पहले इंग्लेंड के महा कभी William Shakespeare ने Hamlet नामक बुक में पुस्तक में राज्य के सासनकाल में निपुड वेक्तियों के लिए भी इस सब्द का प्रियोग किया था जो लोग राज्य को चलाते हैं और उसमें perfect हैं इसकी लिफूल हैं उनको भी statistics कहा जाता है अब देखे इसके बाद आप क्या लिखेंगे अंग्रीजी भासा का सब्द statistics यह लिखा हुआ है लेटिन भासा के सब्द status इटेलियन भासा के सब्द statista और जर्मन भासा का सब्द statistic फ्रेंच भासा के सब्द statistically क्यूं T-I-S-Q-U-E सब्द से लिया गया है इनी सभी सब्दों का अर्थ राज जिसे है इस्टेट से है राचिन समय में राजा महाराजा अपनी आर्थिक दसा को जानने के लिए प्रतिक वर्ष के आय और व्याय यानि इंकम और एक्सपेंसिस का हिसाब किताब लगवाते थे वे लोग सभी प्रकार के आकड़े 71 करके यानि डाटा 71 करके कलेक्ट करके उसी के आधार पर यह ज्यात कर पाते थे कि उनकी रियासत यानि उनकी स्टेट लाब में चल रही है या हानी में इसकी पूर्ती के लिए वे सेना की संख्या राज्य पर वे भूमी कर आदिया अफसक्ता अनुसार घटाते बढ़ाते थे वे लोग बिना जाने ही स्टेटिस्टिस का प्रियोग कर देते थे क्योंकि सांखिकी में सरपृत्थम आक्ले एकत्रित किया जाते हैं इसके बाद सोल्वी सताब्दी में खगोल सास्त्र जोंस कैपलर और तारको ग्राहिक नामक वैग्यानिक ने न छत्रो की गती, इस्थति तता ग्रहण आदि के संब्द में आक्ले एकत्रित किये सत्रवी सताब्दी में जन्म मरण सम्मंदी आगले इकतित करने के लिए सांगे की छेतर का अविस्कार हुआ और जीवन मरण सम्मंदी सारणियों के आधार पर अविस्कार हुआ 18 सताबदी में सांकिकी वा गडित का घनिश्ट संबंध होने के कारण संबंधित रीतियां अधिक विक्सित हुएं और 19 सताबदी में सांकिकी के अनुसार सिद्धांत की नीव डालने का से वेलजियम के विप्रसिद गडितग क्यूटले को है मतलब 19 सताबदी में देखी सांकिकी में बहुत सारे प्रिंसिपल डाले गए यह कितने डाले बेलजियम के प्रसिद गडितग क्यूटले इन्होंने खगोल सास्तर अंतिच विज्ञान भौतिक विज्ञान के छेत्र में सांकिकी रीतियों का अधिक प्रियोग किया और 20 सताबदी में सांकिकी में सबसे अधिक विकास हुआ वर्तमान समय में मानो विज्ञान की सभी साखाओं में सांकिकी का प्रियोग किया जा रहा है और ये present time है देखिए इस समय सबसे ज़्यादा संख्याओं का इस्टेटिस्टिफ का यूज किया जाता है कहाँ पर मानो विज्ञान में human science में आए देखते हैं संख्याओं का अर्थ संख्याओं का अध्यन मानते हैं मतलब study of numbers संख्याओं की पूर्वा नुमान करने यानि forecasting और business करने analysis करने में help करती है सहायक होती है संख्याओं की को एक वचन और दो वचन दोनों के रूप में माना गया है मतलब संख्याओं की plural भी है और singular में भी है तो जिससे उसका तात पर समंगों से है समंगों का मतलब data स फिर कह रहे एल बाउले के अनुसार एल बाउले ने क्या था संख्याओं की गर्णा का विज्यान है इसे गर्णा की महत्पुड रीती कहा जाता है गर्णा माने calculation लेकिन इसका प्रयोग छोटी संख्याओं के संख्याओं के संख्याओं में ही किया जाता है संख्याओं का प भारत में कितनी गेहों की पैदावार है यह लगबग लगाया जा सकता है यह ना एक्जेक्ट नहीं बता सकते और दूसरे सब्दों में सांखिकी को माध्यों का विज्ञान भी कहा जाता है मतलब साइंस ऑफ एवरेच इसके बाद क्रॉप्टन और काउडन के अनुसार सांखिकी को संख्या संबंदी आकडों के प्रस्तुति करण यह नि कि प्रिजेंटिशन विश्लेशन एनालिसिस और निरवर्शन के रूप में परिवासित किया जा सकता है फिर आधुनिकतम परिवासा प्रिजेंट टाइम क क्या प्रिवासा है सांखिके की देखिए सांखिकी वह कलाया विज्ञान है जो किसी भी अनुसंधान छेत्र में सामाजिक प्राकृतिक और आर्थिक से संबंदित आकडों को विविन कारणों से प्रभावित होते हैं फिर वर्गी करण सारणी प्रस्तुति करण विसलेशन निर्वर्चन और पूर्वानुमान से संबंद रखता है सांखिकी ताकि निस्चित उद्देश निर्धारित उद्देश की पूर्थी हो सके तो यह सांखिकी है सांखिकी गरणा का विज्ञान है सांखिक से हम लोग कैलक्रेशन करते हैं किसी डाटा को एक कैलेक्ट करके उसके basis पर result निकालते हैं तो दोस्तों यही सब संक्री के काम है जैसे आप कभी कोई सुनते हैं कि भारत देस में इतने लोग खोन यूज करते हैं भारत देस इतने रुपे का वह एक्षपौर्ट होता है या इतने रुपे का इंपोर्ट होता है इतनी जंसंख्या अच्छी है इतनी जैसें क्या खराब है, कुछ भी ऐसा data आप चब पढ़ते हैं, तो यह statistics का यूज करके इस प्रकार के results दिये जाते हैं, जो news paper में आप पढ़ते हैं, तो यहाँ statistics ही काम आती है, महत जड़ता का नियम, यह नियम सांकिकी नियमत्ता नियम का उप में है, ओके, यह statistics से related rule ह निया दर्स के अनुसार, निया दर्स जितना अधिक बड़ा होगा, निया दर्स माने सेंपल, सेंपल जितना अधिक बड़ा होगा, सुद्धा भी उतनी बड़ी होगी, बड़ी संख्याएं, छोटी संख्याओं की अपेच्छा अधिक स्थिर और परिवरतन सील होती हैं, बड़ी संख्या ज्यादा इस्टे कि एक समूप की इकाय लगा तार परिवर्तन सील होती है, किन्तु पूरा समूँ धीरे-जीरे करके बदलता है. इसलिए बड़ी संख्याइ कम बदलती है। छोड़े संख्या ज्यादा बदलती है। very good यहां तक समझ में आ गई बात तो दोस्तो अगर यहां तक बात समझ में आ गई है तो यह तो था हमारा lecture one statistics का इसको share करिए और subscribe कर दीजी channel को और अधिक से अधिक लोगों को बताईए इस channel के बारे में यह channel आपके लिए ही बनाया गया है especially in courses के लिए ये चैनल हमीशा dedicated रहेगा जो आपके सामने दिख रहे हैं प्लस साथी साथ आपको career guidance के videos, technical skills के videos और आप life में कौन-कौन से courses कर सकते हैं कितनी type के courses ऐसे हैं जो present time के recording अगर किये जाएं तो life secure हो सकती है अच्छे earning के साथन create हो सकते हैं इन सब पर मैं बात करूँगा और इन सब पर मैं वीडियो दिरे दिरे बनाऊँगा ताकि जितना सेवा हो सकती है मेरी हम आप लोगों के लिए हमिसा करते रहेंगे ऒएट दोस्तों जैहिन नमसकार फिर मिलें अच्छ वीडियो में chapter no 2 के साथ या लेशिन नंबर टू के साथ इस्टेटिस्टिक्स के लेक्शर के साथ और प्लस ग्रामर के लेक्शर तब में के लिए धन्यवाद thank you very much for watching the video and bye bye Take care